हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आ चुका है दोस्तों फ्लिपकार्ट की तरफ से हमारे पास parcel. Flipkart big billion days के दोस्तों सेल चल रही है, जिसके अंदर वीवो का टी थ्री बहुत ही कमाल का स्मार्टफोन और बहुत ही ज़्यादा सस्ता हो चुका है। बीस हज़ार का ये फ़ोन आपको सोलह हज़ार के आसपास मिल रहा है। और जो है दोस्तों कई बार तो डिस्काउंट के बाद मतलब सोलह हज़ार से और थोड़ा सा नीचे मिल जाता है। तो इस वीडियो में मैं इसकी Unboxing और जो है दोस्तों बताऊंगा आपको Features के इसके अंदर क्या क्या खूबियाँ, क्या क्या कमियाँ हैं और आपको इसको इतने कम रेट में लेना चाहिए, नहीं खरीदना चाहिए फ्लिपकार्ट की इस Big Billion Days की सेल में। तो जो है दोस्तों बाकी जो वीडियो स्टार्ट करने से पहले लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर कोई स्मार्टफोन या कुछ भी आइटम खरीदना हो तो दोस्तों वहाँ से खरीद लीजिएगा। अनबॉक्स करते ही फ़ोन मिलता है रैपर के अंदर, देखते हैं कोई दिक्कत तो नहीं है। और जो है दोस्तों कवर दिया गया है यूज़र मैनुअल के बाद आपको मिल जाती है दोस्तों ये वाइट कलर में डेटा केबल, जो कि आपको USB to type C cable दी गई है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि आपको मिलता है 44 वॉट का फ्लैश चार्ज। तो कुछ इस तरीके के लुक में आपको जो है दोस्तों चार्जर दिया गया है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी भी आपको सही मिल जाती है और रेट के हिसाब से देखा जाए तो स्पीड भी आपको सही दी गई है। वैसे आजकल 45 वॉट के चार्जर भी 12,000 में आ रहे हैं, 10,000 में भी आ रहे हैं, लेकिन देखा जाए तो फिर भी कोई दिक्कत की बात नहीं है दोस्तों, चार्जिंग स्पीड आपको काफ़ी सही मिल जाएगी। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको वीवो के टी थ्री में मिलते हैं सोलह हज़ार और उससे भी कम रेट में भी सेल के अंदर। वैसे वरना तो ये रेट जो है दोस्तों इसका फ़ोन का मतलब बीस हज़ार ही है। कई सारे लोगों ने इसको बीस हज़ार का भी बाय किया होगा, परचेस किया होगा। आपने जो है दोस्तों अगर आप यूज़ कर रहे हैं इसको और इतने का खरीदा है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में, देखते हैं मतलब फ़ोन के ऊपर कोई स्क्रैच वगैरह तो नहीं है और क्वालिटी आपको जो है कैसी मिलती है फ़ोन की। तो मतलब मेरे साथ एक्सपीरियंस ऐसा रहा है दोस्तों, फ्लिपकार्ट के और भी स्मार्टफोन्स जो है कई बार आए हैं पहले भी, तो बॉक्स जो है कई बार जो है मतलब डैमेज था और कई बार दूसरे प्रोडक्ट्स भी ऑर्डर किए दोस्तों Big Billion Days की सेल में, तो बॉक्स ज़्यादातर जो है दोस्तों मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा हुआ है कि बॉक्स डैमेज आया। और एक बार तो मतलब एक बार मैंने जूसर ऑर्डर किया था तो उसका कैप भी टूटा हुआ था ऊपर से, तो वो चीज़ जो है कभी ना कभी देखने को मिल जाती है। तो मैं आपसे यही कहूँगा आप जो है दोस्तों चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा फ़ोन खरीदने के बाद, ओटीपी देने से पहले जो है फ़ोन को चेक कर लेना, कोई स्क्रैचेस वगैरह ना हो, क्योंकि ऑर्डर्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ना इस टाइम पर Big Billion Days की सेल में, तो बहुत सारे ऑर्डर्स होने की वजह से मतलब डब्बा वब्बा कहीं ना कहीं पिचक जाता है, उठा पटक ज़्यादा चलती है, तो वो चीज़ की वजह से जो है कई बार बॉक्स भी डैमेज हो जाता है और अंदर का प्रोडक्ट भी। बाकी स्मार्टफोन जो है यूजुअली इतनी जल्दी जो है डैमेज नहीं होता और दूसरे प्रोडक्ट्स हो जाते हैं जिनकी जो है प्रॉपर बॉक्स की पैकेजिंग नहीं होती। बाकी मेरे इस यूनिट के अंदर तो कोई दिक्कत मुझे नहीं लग रही स्क्रैचेस की भी, और जो है दोस्तों कहीं से भी मतलब ऐसा कुछ डैमेज वैमेज नहीं है, क्रैक नहीं है, तो वो चीज़ मिल जाती है। डिज़ाइन वाइज भी जो है दोस्तों टी थ्री आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है डायमंड कट के डिज़ाइन के साथ, और तीन तीन कैमरे इस तरीके से इसके अंदर आपको दिए गए हैं। बाकी आपको ये जो है डिज़ाइन वाइज कैसा लगा कैसे नहीं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए इसको ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको कैसे दी गई है। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं टी थ्री खरीदने का इस सेल में, तो इसके अंदर आपको मैं दिखाता हूँ दोस्तों डिस्प्ले के कलर्स कैसे मिल जाते हैं, कलर्स वगैरह कैसे दिए गए हैं, ब्राइटनेस आपको कैसे मिलती है। तो इसके अंदर आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले जो मिलती है साढ़े छः इंच के आसपास मिल जाती है। तो डिस्प्ले का साइज़ जो है दोस्तों इसके अंदर आपको काफ़ी सही दिया गया है, थोड़ी सी और बड़ी डिस्प्ले मिलती है उससे भी।
और जो है इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। तो स्क्रीन इसके अंदर आपको जो दोस्तों काफ़ी बढ़िया मिल जाती है क्वालिटी में। ऑन कर लेते हैं, मैं जल्दी से आपको दिखाता हूँ तो इतना टाइम लिया इसने ऑन होने में। और जो दोस्तों काफ़ी जल्दी जो है क्विकली ऑन हो चुका है। सारी एप्लीकेशंस लोड हो चुकी हैं। इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस इस तरीके से मिलता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। चलाने में जो है दोस्तों वीवो के स्मार्टफोन्स बहुत सारे लोगों को पहले से ही पसंद होते हैं, क्योंकि जो यूज़ कर रहे हैं काफ़ी लॉन्ग टर्म बेसिस से यूज़ कर रहे हैं, बहुत ही पुराने हो गए यूज़र, तो वो चीज़ जो है दोस्तों इसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। चलाने में जो है दोस्तों ये स्मार्टफोन भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। यूज़र इंटरफेस काफ़ी कमाल का है। और जो है दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले में जो रिफ्रेश रेट दिया गया है वो कितना मिलता है, स्मूथनेस कैसी है, तो वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले में जो रिफ्रेश रेट दिया गया है वो मिल जाता है दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज। तो स्मूथनेस जो इसके अंदर आपको दी गई है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। एक्सपीरियंस जो है दोस्तों आपको काफ़ी स्मूथ मिलता है इसके अंदर, तो आपको दिक्कत नहीं होगी स्मूथनेस को लेकर भी और जो है दोस्तों डिस्प्ले के साइज़ को लेकर भी। अब क्वालिटी जो है वो कैसी आपको मिलती है, पेपर में तो बढ़िया है, लेकिन रियलिटी में देखते हैं दोस्तों कैसी दी गई है। तो यहाँ पे आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, एजिस बेजल्स आपको काफ़ी कम मिल जाते हैं, तो डिस्प्ले का डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों और जो है दोस्तों साइज़ भी सही है। बाकी इसके अंदर आपको फ्लैट डिस्प्ले दी गई है, कर्व तो नहीं मिलती आजकल, जो है कर्व भी आ रही है सोलह हज़ार के बजट में, मोटो का जी एटी फाइव आ रहा है और भी स्मार्टफोन्स आ रहे हैं। बाकी जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो क्वालिटी मिलती है ना वो काफ़ी कमाल की मिल जाती है। डिस्प्ले के कलर्स काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। क्वालिटी वाइज जो है डिस्प्ले इसकी काफ़ी कमाल की है, ब्राइटनेस भी बहुत अच्छी है और कलर्स वगैरह भी आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। तो ओवरऑल जो है दोस्तों डिस्प्ले के लेकर सभी Features में जो है दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया मिलता है और मुझे इस मेरे यूनिट के अंदर भी कोई दिक्कत नहीं लग रही स्क्रैचेस वगैरह की भी और किसी चीज़ की भी। बाकी वीवो के इस फ़ोन में जो है दोस्तों आपको स्क्रीन गार्ड पहले से ही लगा हुआ मिलता है। लेफ्ट साइड से देखेंगे यहाँ पे आपको जो है प्लेन डिज़ाइन मिलता है, नीचे की तरफ सिम स्लॉट मिल जाता है, चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर दिया गया है और माइक मिल जाता है। दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर ये इसमें ऊपर की तरफ से देखेंगे दोस्तों नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। डिस्प्ले के अंदर ही आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है दोस्तों, ये चीज़ काफ़ी अच्छी दी गई है। अब बात करें इसकी रैम और स्टोरेज को लेकर तो इसके अंदर आपको दी गई है आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज, तो एट जी बी रैम मिल जाती है इसके अंदर, one twenty eight G B storage दी गई है, ये चीज़ भी इसके अंदर आपको काफ़ी सही मिल जाती है। इसके अलावा इसके अंदर आपको जो है और क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, एंड्रॉइड का कौन सा वर्जन दिया गया है, बाकी रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन इसके अंदर आपको मिल जाता है। सेटिंग्स के अंदर चलते हैं दोस्तों अबाउट फ़ोन में और मैं आपको दिखाता हूँ बाकी Features क्या क्या मिलते हैं। तो नीचे का भी ऊपर चले आता है, अबाउट फ़ोन का भी ऊपर नीचे चले जाता है, तो इसकी भी सेटिंग जो है चेंज होती रहती है ऊपर नीचे। यहाँ पे एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन दिया गया है एंड्रॉइड फोर्टीन, ये चीज़ भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। और बात करें इसके कैमरे के बारे में तो fifty M P main camera इसके अंदर आपको मिलता है। परफॉर्मेंस आपको कैमरे की काफ़ी सही मिल जाती है। यूजुअली वीवो के स्मार्टफोन्स कैमरे को लेकर काफ़ी बढ़िया ही रहते हैं और उसी तरीके से जो है दोस्तों ये स्मार्टफोन भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। और जो है इसके अंदर आपको जो बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा। ये चीज़ भी इसके अंदर आपको काफ़ी सही मिल जाती है। चार्जर भी सही है चौवालीस वाट का। अब बात करें जाए दोस्तों सबसे मेन चीज़ इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस कैसी मिलती है, तो प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड।
जो दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिलता है ना इस बजट के अंदर, इस सेगमेंट के अंदर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है। ये स्मार्टफोन आपको बहुत ही तगड़ा मिल जाता है परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र है, गेमिंग आपको ज़्यादा करनी है, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है, तो टी थ्री जो है दोस्तों बहुत ही पावरफुल फ़ोन है। ये चीज़ आपको बहुत ही कमाल की दी गई है। पहले वीवो के फ़ोन्स में ऐसा होता था प्रोसेसर बहुत ही एवरेज आते थे, मतलब पच्चीस हज़ार का फ़ोन होता था, प्रोसेसर होता था आठ हज़ार वाला, दस हज़ार वाला। लेकिन इसके अंदर अब जो है दोस्तों स्मार्टफोन्स ऐसे आ रहे हैं वीवो के अंदर आपको प्रोसेसर भी बहुत ही तगड़े मिलते हैं, तो वो चीज़ आपको इसके अंदर भी देखने को मिल जाती है। ये सारी खूबियाँ कमियाँ आपको मिलती हैं दोस्तों वीवो के इस टी थ्री के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो आप इस फ़ोन को ले सकते हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी से आप इसकी निराश नहीं होंगे, कलर्स वगैरह आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएंगे, ब्राइटनेस भी, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है, रिफ्रेश रेट भी सही है, साइज़ भी सही है। सबसे मेन चीज़ तो क्वालिटी है, क्वालिटी बढ़िया है, तो बढ़िया डिस्प्ले के लिए आप इसको खरीद सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो डिज़ाइन प्लास्टिक के टाइप का है, बाकी लुक वाइज काफ़ी बढ़िया है। तो आप देख सकते हैं ज़्यादातर फोन्स में प्लास्टिक के टाइप का ही पैटर्न आता है, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस कवर से निकाल के साफ कर लेना तो और ज़्यादा लंबा चल जाएगा बिना स्क्रैच के फ़ोन, डस्ट वगैरह से वरना मिट्टी से निशान आ जाते हैं गंदा होने के बाद फ़ोन में। और जो दोस्तों डिज़ाइन की वजह से भी आप इसको ले सकते हैं। कैमरा भी इसके अंदर आपको काफ़ी तगड़ा दिया गया है, बैटरी भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है, चार्जर भी सही है और परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया मिलती है। प्रोसेसर तो बहुत ही तगड़ा है। तो दोस्तों ओवरऑल क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया स्मार्ट स्मार्टफोन है और इस बजट में तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको ये कैसा लगा कैसे नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। और जो दोस्तों आपको कोई सा भी स्मार्टफोन खरीदना है या कुछ और भी गैजेट, कुछ भी आइटम खरीदना ऑनलाइन, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है वीडियो के, वहां से जरूर खरीदिएगा, चैनल का थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।